तो नमस्ते दोस्तों, आज आपके सामने है scorpio n, जो सबसे भौकाली गाड़ी देखने में लगती है और आपको ये गाड़ी का नाम ही रखा गया है Scorpio N, the big daddy of all SUV. Frontage अगर हम लोग देखें तो काफ़ी खतरनाक आपको देखने में ये गाड़ी देखने में लगता है। और अगर लुक्स वाइज आप डिस्टिंग्विश करें तो पुराने वाले scorpio से पूरा डिफरेंट कर दिया गया है। नॉर्मल नॉर्मल फीचर्स से हम लोग स्टार्ट करते हैं तो फ्रंट में एलईडी लाइट्स आप देख सकते हैं, डुअल प्रोजेक्टर आपको मिलते हैं, उसी के नीचे आपको इसके इंडिकेटर्स दे दिए जाते हैं। फ्रंट में आपको ग्रिल दिया जाता है काफ़ी मस्कुलर और न्यू महिंद्रा का लोगो, और उसी के नीचे आपको कैमरा दिया जाता है जो 360 डिग्री सपोर्ट करता है और इसमें आपको एडास भी थोड़ा थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। नीचे आप देख सकते हैं फॉगलाइट्स वगैरह ऑफर किए जाते हैं, वही आपको डीआरएल्स दिए जाते हैं जो राउंड टाइप में देख रहे होंगे, सेंसर्स वगैरह सब चीज़ आपको इसमें ऑफर किया जाता है। फ्रंट में आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे और लुक वाइज आप देख सकते हैं। अब हम लोग साइड प्रोफाइल में चलें तो साइड प्रोफाइल आप देख सकते हैं काफ़ी बोल्ड मस्कुलर देखने के लिए मिलता है। ये सेवन सीटर है और अब टायर के साथ हम लोग बात करें तो 18 इंचेस के आपको अलॉयज ऑफर किए जाते हैं यहाँ पर, और इसमें आप देख सकते हैं चारों व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर किए जाते हैं। ऑटोमेटिक और ओ आर बी दिए जाते हैं, कोई बड़ा चीज़ नहीं है। इसमें आपको कैमरा भी ऑफर किया जाता है जो 360 डिग्री कैमरा सपोर्ट करता है। और ऑटोमेटिक ओ आर बी में आप देख सकते हैं इसका डोर हैंडल्स काफ़ी यूनिक दिए जाते हैं। ये जो क्रोम एडेड किया गया है काफ़ी अच्छा है और सेंट्रल लॉकिंग वगैरह का फंक्शन भी इसमें दिया जाता है, आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलता ही है। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी सब आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। नीचे में आप देख सकते हैं फुट रेस्ट भी दिया जाता है, फुट स्टेबल यानी कि जैसे आप कार में एंटर कर सकते हैं। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ बात करें तो आपको 57 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी दिया जाता है। और इसमें आप देख सकते हैं एक जगह फ्यूल भरने का और एक जगह एड ब्लू का भी ऑप्शन आपको दिया जाता है, क्योंकि ये डीजल वेरिएंट है तो इसमें आपको एड ब्लू भी एडवांस में डला के रखना रहता है और जैसे एड ब्लू अगर होगा तो वो आपको दिखा दिया जाएगा। रेयर में भी आपको दिया जाता है इसमें कैमरा, और वहाँ देख सकते हैं आप महिंद्रा का लोगो है और इसका ओपनिंग भी साइड से दिया जाता है, वो आपको लास्ट वीडियो के एंड टाइप में देखने के लिए मिलेगा। और scorpio n का आप देख सकते हैं कुछ कुछ देखने से अगर आप देखें तो वॉल्वो का कॉपी है, या फिर अगर चीप में चले जाए तो आप कह सकते हैं WagonR का कॉपी किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका हाई माउंटेड Tail lights दिए गए हैं, वाइपर वॉशर डिफॉगर वगैरह दिया ही जाता है, शार्क फिन एंटीना वगैरह सब तो नॉर्मल नॉर्मल फीचर्स हैं, दिए ही जाते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं आपको scorpio n की बैजिंग दी जाती है, scorpio और एन में, यानी कि न्यू मॉडल आप कह सकते हैं या न्यू सेगमेंट आप कह सकते हैं scorpio का आ चुका है। चार पार्किंग सेंसर्स आपको रेयर में भी ऑफर किया जाता है ताकि आपकी इतनी बड़ी एसयूवी को सेव करके रखा जाए। और पीछे में आपको देख सकते हैं आपको नीचे साइड में आपको दिए जाते हैं इसके स्पेयर व्हील्स के ऑप्शन। अब हम लोग गाड़ी के अंदर साइड में चले साइड देखते हुए तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा क्रोम फिनिश का यूज़ किया गया है और गाड़ी देखने में बहुत बोल्ड लगती है। और इंटीरियर साइड में हम लोग चले तो आप यहाँ देख सकते हैं रिक्वेस्ट सेंसर दिया जाता है। इस साइड भी आपको तीन रिक्वेस्ट सेंसर मिलेंगे अब यहाँ से गाड़ी को अनलॉक करके अंदर एंटर कर सकते हैं। अब डोर पैनल के साथ हम लोग बात करें तो आपको कंप्लीट लेदराइट सीट्स दिए जाते हैं और पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है। चारों विंडोज़ वन टच डाउन और वन टच अप का फंक्शन के साथ आते हैं। आपको ओ फोल्ड एंड फोल्ड करना और विंडोज़ लॉक और गेट लॉक अनलॉक करने का ऑप्शन दिया ही जाता है यहाँ पर। और इंटीरियर आप देखें तो काफ़ी न्यू फ्रेश लुक में आपको ये गाड़ी देखने के लिए मिलता है। एट इंचेस का टच स्क्रीन दिया जाता है। चलिए गाड़ी के अंदर में हम लोग एंटर करेंगे तब इस बारे में बात करेंगे आपको कंप्लीट दिखाकर। अब यहाँ देख सकते हैं आपको एट वे में मैनुअली इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने का ऑप्शन दिया जाता है। लंबर सपोर्ट वगैरह सभी चीज़ का ऑप्शन दिया जाता है। और सीट्स देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लेदराइट सीट्स दिए जाते हैं और इलेक्ट्रिकली आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। और अब इस गाड़ी के अंदर में हम लोग एंटर किए तो अंदर में आप देख सकते हैं आपको फ्लिप की ऑफर किया जाता है और इस की को कहीं लगाने का नहीं दिया जाता है, आपको पुश स्टार्ट स्टॉप ही दिया जाता है। तो इसको नॉर्मली मोड़ कर रख देना है। ये एक चीज़ डिमेरिट कर सकते हैं आपको दिया जाता है, फ्लिप की नहीं दिए देना चाहिए, थोड़ा ऑड सा देखने में लगता है। छब्बीस सत्ताईस लाख का गाड़ी है और आपको फ्लिप की दिया जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ बात करें तो आपको एनालॉग प्लस डिजिटल दिया जाता है। एनालॉग काफ़ी सोबर सा लगता है। व्हील अलाइनमेंट भी आपको शो करता है कि आपके व्हील्स अगर इधर उधर होंगे तो वो आपको शो करेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम आप देख सकते हैं एट इंचेस का दिया जाता है। डुअल जोन आपको एसी दिए जाते हैं, आपको दिखाएंगे हम लोग। आप देख सकते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम में अगर बात करें तो आपको एप्पल कार प्ले ऑफर नहीं किया जाता है, जो बहुत बड़ा डिमेरिट है। अगर सत्ताईस लाख कोई लगा रहा है तो एप्पल कार प्ले आपको नहीं मिलेगा। एंड्रॉयड ऑटो तो आपको ऑब्वियस है कि ऑफर किया जाएगा, वो भी वायर्ड प्रोजेक्शन के साथ, वायरलेस इसमें भी ऑफर नहीं किया जाता है। अब ग्लव बॉक्स के साथ हम लोग बात करें तो ग्लव बॉक्स आपको कोल्ड ऑफर किया जाता है, लेकिन डिसेंट साइज रहता है, ना बड़ा है ना छोटा है, थोड़ा छोटा सा दिया जाता है। इससे अच्छा तो टाटा वाली गाड़ी जितना भी होती है वो आपको ग्लव बॉक्स तो काफ़ी काफ़ी बड़ा बड़ा दिया जाता है। आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर काफ़ी अच्छा रहता है। टी पी एम एस जैसे फीचर आपको इसमें ऑफर किए जाते हैं। आपको हर एक चीज़ आपको इसमें भी दिखाया जाएगा कि ड्राइवर का अटेंशन लेवल कितना है, वो ऑटो डिटेक्ट करती है गाड़ी कि अटेंशन लेवल कितना है। अगर गाड़ी चलाते हुए ड्राइवर हल्का इधर उधर अगर नींद आ रहा है तो गाड़ी अपने बीप करने लगेगी और सामने कोई गाड़ी रहेगी तो वो भी आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। राइट साइड में आप देख सकते हैं ऑटो डिमिंग हेडलैम्प्स आपको दिए जाते हैं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आपको मिलेंगे। लेफ्ट साइड में आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स, इधर आपको बटन्स वगैरह काफ़ी सारे ऑफर किए जाते हैं। और आप देख सकते हैं सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन भी ऑफर किया जाता है और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी ऑफर किया जाता है। हैंडरेस्ट के साथ बात करें तो आपको यहाँ पर दिया जाता है हैंडरेस्ट और scorpio n की बैजिंग यहाँ पर दी जाती है। और यहाँ आप देख सकते हैं कंप्लीट लेदराइट सीट्स दिए जाते हैं, मैनुअल आपको I R V AIIMS दिए जाते हैं, छोटा सा सनरूफ दिया जाता है जो कोई भी यूज़ नहीं है इसका, हमको नहीं लगता है कोई भी यूज़ हो। और आजकल के सिनेरियो में देखा जाए तो सनरूफ का इसका बैंड भी थोड़ा थोड़ा निकलते जा रहा है, पता नहीं क्या है, वो तो महिंद्रा जाने की हो सकता है कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आया होगा। और एक और चीज़ है कि जो स्पीकर्स स्पीकर्स थोड़ा ओपन है ऊपर से, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको लाइट्स दिए जाते हैं विथ मिरर, और यहाँ पर भी आपको लाइट्स दिए जाते हैं।
जो कम्प्लीटली एलईडी सेटअप में रहते हैं। यहाँ देख सकते हैं आपको मिरर होल्डर दिया जाता है, ग्लास होल्डर सनग्लास आप रख सकते हैं और सोनी के स्पीकर्स आपको ऑफर किए जाते हैं। इस गाड़ी में कंप्लीट नाइन स्पीकर्स ऑफर किए जाते हैं। तो गाड़ी का साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, सीट का कुशनिंग काफ़ी अच्छा है, बगल वाले सीट भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दिया जाता है, लेकिन ये मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ऑफर किया जाता है। आपको डेड पैडल भी ऑफर किया जाता है, जैसे कि ऑटोमेटिक है तो इसमें आपको क्लच का ऑप्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। एसी वेंट्स आपको डुअल जोन दिए जाते हैं। अब हम लोग बीच वाले सीट्स में आ चुके हैं और इसका कंफर्ट देखें तो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको दो एसी वेंट्स दिए जाते हैं, उसका कंट्रोल आपके हाथ में ही दिया जाता है। आपको मन नहीं है तो आराम से बंद कीजिए और आराम से ऐस कीजिए, आगे वाला जो चला है सो चलाए। फ्रंट से लुक आपको ये मिलता है देखने में, गाड़ी काफ़ी अच्छा है, मस्कुलर लगता है अंदर से, ज़्यादा एक्सयूवीज जैसा फीचर नहीं दिया गया है, लेकिन गाड़ी ठीक ठाक है। एप्पल कारप्ले बस नहीं दिया जाता है। आप यहाँ देख सकते हैं आपको हैंड रेस्ट दिया जाता है इस जगह, टू कप होल्डर्स वगैरह सब तो नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें हैं। कंप्लीट आपको लेदर सीट्स दिए जाते हैं और उसके पीछे भी आपको सीट का ऑप्शन दिया जाता है, हेडरेस्ट वगैरह सब चीज़ है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सिल्वरिश इंसर्ट का यूज़ किया गया है। हर जगह एलईडी लाइट्स आपको केबिन में देखने के लिए मिलेगा। अगर फ्रंट से लुक ही देखें तो उस टाइप से आप देखें तो एसयूवी जैसा तो लुक नहीं मिलता है आपको। चलिए अब बाहर चलते हैं, अब हम लोग इसके रेयर बूट के साथ बात करते हैं। तो बूट स्पेस आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का मिलता है। तो बूट स्पेस अगर इसको हम लोग बंद कर दें तो आपको नहीं लगता है कि उस टाइप के ज़्यादा बूट स्पेस मिलने पाएगा, क्योंकि सेवन सीटर हो जाता है तो बूट स्पेस लाजमी सा चीज़ है, बहुत कम मिलेगा, लेकिन फिर भी ठीक ठाक बूट स्पेस मिलता है। अगर चार पांच लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो इसको नीचे करके आप बढ़िया बूट स्पेस बना सकते हैं। तो बूट स्पेस के साथ आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा अगर सेवन लोग आप लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो। और वो आपको रिक्लाइन वगैरह करने का ऑप्शन इसमें देखने के लिए मिलेगा, आप सीट्स को बंद कर सकते हैं। और साइड ओपनिंग है जैसा कि पुराना scorpio में ऑफर किया जाता था। अब चलिए हम लोग इसके फ्रंट से अगेन चलते हैं, बात करते हैं और इसके इंजन के साथ बात करें तो इंजन आपको काफ़ी बोल्ड सा इंजन दिया जाता है। Two one four four C C का फोर सिलेंडर इंजन दिया जाता है, जो काफ़ी पावरफुल इंजन है, जो पावर प्रोड्यूस करता है one seventy two B H P का और टॉर्क देता है चार सौ एन एम का, जो काफ़ी मस्कुलर है और परफॉर्मेंस वाइज भी देखा जाए तो बहुत खतरनाक परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। गाड़ी काफ़ी बोल्ड है, लेकिन एक तरह से कहा जाए तो कंट्रोवर्सी भी बहुत क्रिएट हो रही है इस गाड़ी के चलते आज के डेट में। और आपको सनरूफ से रिलेटेड कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, मैकेनिकल चीज़ है तो हो सकता है कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट हो, लेकिन इसको अगर आराम से सॉर्ट आउट किया जाए तो काफ़ी अच्छा है। सेफ्टी में भी काफ़ी अच्छी है गाड़ी, फाइव स्टार रेटिंग्स आपको मिलता है, सिक्स एयरबैग्स ऑफर किया जाता है, A B S, E B D, brake assist, E S P, hill hold control, traction control, hill descent control जैसे फंक्शन आपको इसमें दिए जाते हैं, रेडार वगैरह सब चीज़ दिया जाता है। प्राइसिंग भी थोड़ा हाइक तो किया गया। एक्सयूवी और scorpio n अपने ही में इन लोग कंपटीशन कर रही हैं, ऐसा नहीं है कि अलग अलग कंपनी, एक ही कंपनी में दो गाड़ी कंपटीशन में चल रही है। अब आपका पर्सनल व्यू है कि आप किस पर जाना चाहेंगे। scorpio का क्रेज़ अलग है और एक्सयूवी का क्रेज़ अलग है। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then thank you so much. Abhishek Roshan signing out. This is was the Scorpio N.
Turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the Highways, and on and on we'll go.